Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम द stranger और The outsider का, जो कि Albert Camus की लिखी हुई है, इसका हम बुक वन का थर्ड चैप्टर डिस्कस करेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए हम थर्ड चैप्टर शुरू करते हैं। तो थर्ड चैप्टर में ये होता है कि मेसो अपने ऑफिस में होता है, मंडे का दिन है और वो हाथ धोने के लिए जाता है। उसको हाथ धोना बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए वो उस दिन भी हाथ धोने को बहुत ज़्यादा एंजॉय करता है। और वहीं उसी बीच उसकी बातचीत होती है उसके बॉस से, और वो अपने बॉस से ये कहता है कि जो आ, उनके बाथरूम का रोलर टावल है वो दिन के आखिरी तक कितना ज़्यादा अनप्लेजेंट हो जाता है और उसे यूज़ करना कितना मुश्किल हो जाता है। उसके बाद मेसो के ऑफिस में लंच ब्रेक हो जाता है, जिसके बाद वो अपने दोस्त इमैनुअल से मिलता है और दोनों साथ मिलके सेलेस्टी रेस्टोरेंट तक रेस टाइप का लगाते हैं, वो भी ट्रक के पीछे बैठ के। दोनों सेलेस्टी रेस्टोरेंट पहुंचते हैं। फिर वहाँ पे मेसो को सब पूछते हैं उसकी माँ का डेथ के बारे में, तो फिर मेसो कहता है कि, कि हाँ, सारा अंतिम संस्कार वगैरह हो गया और अब सब कुछ ठीक है। और वहाँ पे मेसो बहुत सारा ड्रिंक कर लेता है, फिर थोड़ा सो लेता है। उसके बाद वो वापस ब्रेक ख़त्म होने के बाद अपने ऑफिस चला जाता है काम पे। काम से वापस आने के बाद वो अपने पड़ोसी सैलोमेनो के पास जाता है। सैलोमेनो का कोई फैमिली नहीं है, उसके साथ सिर्फ एक उसका एक पेट डॉग है। दोनों साथ में रह रहे हैं बरसों से और एक ही टाइम टेबल फॉलो करते आते थे। दोनों काफ़ी कुछ एक ही तरह के दिखते थे, लेकिन हमेशा सैलोमेनो जो है उस डॉग को मारता था, उसको कर्स करता था यानी बद्दुआ देता था और बहुत ज़्यादा उसको टॉर्चर करता था। तो फिर मेसो उस दिन सैलोमेनो से पूछ ही लेता है कि आखिर उस डॉग की गलती क्या है, उस पेट ने किया क्या है। तो सैलोमेनो कहता है कि इसकी गलती ये है कि ये हमेशा मेरे सामने होता है, बस यही इसकी गलती है। उसके बाद मेसो अपने एक और पड़ोसी रेमंड के पास जाता है, रेमंड सिंटे, जिसने कि उसको डिनर के लिए इनवाइट किया था। तो फिर रेमंड के बारे में बहुत ज़्यादा अफवाहें फैली हुई होती है पूरे शहर में। लोगों का कहना है कि रेमंड जो है वो एक पिम्प है। पिम्प वो लोग होते हैं जो लोग की प्रोस्टिट्यूट्स को हायर करते हैं और बिज़नेस करते हैं, लड़कियों का बिज़नेस करते हैं। तो फिर इसी चीज़ को लेकर शहर के कोई लोग उसे पसंद नहीं करते और सब लोग रेमंड से बहुत ज़्यादा दूरी बना के रखते हैं। लेकिन मेसो मेसो का जो है उसे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग क्या सोचते हैं, कि वो जानता भी नहीं है कि इस बात में कितनी सच्चाई है और कितना झूठ है। लेकिन मेसो को जो है रेमंड एज अ पर्सन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है और उसको कोई भी वजह नहीं लगती जिसकी वजह से वो रेमंड से दूरी बनाए, इसीलिए वो रेमंड के साथ बातचीत करता है और उन दोनों में अच्छी दोस्ती भी हो गई होती है। तो वो रेमंड के घर जाता है, तभी वो देखता है कि रेमंड जो है अपने हाथ पे बैंडेज लगा रहा है, उसको चोट लगी हुई है। पूछने पे रेमंड बताता है कि उसकी फ़ाइट हो गई थी किसी के साथ, किसी ने उसे तंग किया और उसकी फ़ाइट हो गई।
तो फिर वो जो तंग करने वाला है वो इंसान, रेमंड का कहना है कि उसकी जो प्रेमिका है मिस्ट्रेस, उसका भाई है वो, और रेमंड को डाउट था कि उसकी जो मिस्ट्रेस है वो उसको चीट कर रही थी। डाउट था, वो उसको यकीन नहीं था, सिर्फ डाउट था क्योंकि आ, कोई एक लॉटरी का टिकट था उसकी प्रेमिका के पास और भी कुछ एक सामान थे जो कि कहाँ से आए उस चीज़ का वो जस्टिफिकेशन नहीं दे पाई, वो नहीं बता पाई कि उसके पास ये सारी चीज़ें कहाँ से आई या फिर उसे किसने वो सब दिए। तो फिर रेमंड को डाउट था कि उसकी प्रेमिका को उसको चीट कर रही है और किसी दूसरे लड़के ने उसे ये सब दिया था, और गुस्से में इसकी वजह से उसने उस लड़की पे हाथ भी उठा दिया। उसके बाद गुस्से में उसका भाई आया और उसने रेमंड के साथ झगड़ा किया, उन दोनों के बीच मारपीट हुई। तो फिर रेमंड बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है और वो ये सोच रहा होता है कि किस तरह से वो अपनी उस मिस्ट्रेस से बदला लेगा और अपनी बेइज्जती का, उसका भाई जो आके उसे मारा उससे उसका बदला लेगा। तो मेसो कहता है कि वो बदला लेने में उसकी हेल्प करेगा, वो एक उसकी मिस्ट्रेस को एक ऐसा लेटर लिख के देगा कि वो उस लेटर को पढ़ के वापस आ जाएगी उसके रेमंड के पास। और उसके बाद वो रेमंड से कहता है कि जैसे ही वो वापस आ जाए तुम उसके चेहरे पर थूकना और अपना बदला पूरा कर देना। तो फिर रेमंड को मेसो की ये जो लेटर वाली आइडिया जो है ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और वो मेसो को कहता है कि हाँ तुम ही मेरे सच्चे दोस्त हो, तुम्हें ही पता है कि मेरे लिए मैं क्या चाहता हूँ क्या नहीं चाहता हूँ, मेरा अच्छा बुरा तुम ही जानते हो। तो फिर ये जो सारी कन्वर्सेशन होती है लेटर के बारे में और बदले के बारे में, ये सारी चीज़ें नॉर्मल कंडीशन में नहीं होती है। मेसो और रेमंड दोनों ही बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लिए होते हैं, खास करके मेसो बहुत ज़्यादा ड्रिंक किया हुआ होता है तभी, और वो ड्रंकन हालत में ये सारा बोल रहा होता है कि वो लेटर लिख के देगा, फिर वो जो मिस्ट्रेस आए वो पक्का चीटर है, तुम उसके मुंह पे थूकना। तो बस इस चैप्टर में इतना ही है। अगली वीडियो में हम चैप्टर फोर डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना। वापस मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.